Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 16 अक्टूबर 2023 के प्रमुख समाचारों को देखते हैं। अगर हम आज के इम्पोर्टेंट न्यूज़ या प्रमुख समाचार को देखें तो पहले तो आपको बता दें कि आज 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, विश्व खाद्य दिवस या अंतर्राष्ट्रीय खाद्य दिवस के रूप में, क्योंकि आज ही के दिन 1945 में, 16 अक्टूबर 1945 में जो विश्व खाद्य संगठन, जैसे वैसे तो उसे United Nations Agriculture and Food Organisation बोला जाता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में एफ ए ओ बोल दिया जाता है, खाद्य, विश्व खाद्य संगठन, उसका गठन हुआ था और उसी के उपलक्ष्य में 16 अक्टूबर को हर वर्ष विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इस वर्ष जो उसका थीम है वह है water is life water is food, यानी जल जीवन है, जल भोजन है या खाद्यान्न है। ठीक है, तो इसी को लेकर द इंडियन एक्सप्रेस में एक आर्टिकल प्रोफेसर अशोक गुलाटी का है, बहुत अच्छा आर्टिकल है जो भारत में कृषि क्षेत्र में आ, को समझने में और बहुत सरल शब्दों में समझने में, बहुत कम डेटा में समझने में काफ़ी उपयोगी होगा। ठीक है, जहाँ तक दूसरा न्यूज़ है, केंद्र सरकार ने जो है ग्रीन क्रेडिट स्कीम प्रोजेक्ट या प्रोग्राम लॉन्च किया है। क्या है, कैसे इसको समझेंगे। और जो तीसरा है वो हमारा एक तरह से देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है, इंटरनेशनल रिलेशंस है, और वो भी हिंद महासागर के क्षेत्र में। ठीक है, इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन, हालांकि ये मीटिंग दो हज़ार, सॉरी, ग्यारह अक्टूबर को ही हुई थी, लेकिन डिटेल नॉलेज जो है कल के न्यूज़पेपर में था, तो कल ऑलरेडी पहले उसमें था तो मैंने कहा था कि उसको आगे कवर कर लेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। भारत में देखिए, तस्वीर देखिए, यानी पानी में ही खेती है, water is life water is food. तो भारत में कृषि में जलवायु जोखिम को कैसे कम कर सकता है, भारत कृषि में जलवायु जोखिम को कैसे कम कर सकता है, ये टॉपिक है। वही बताया कि अशोक गुलाटी जी की टॉपिक है, वो अंतर्राष्ट्रीय अर्थ अर्थतंत्र में भारतीय अनुसंधान का जो है वो I C I I I R E R बोल के उस संस्था में प्रोफेसर हैं। उन्होंने बताया कि जैसे ये मुद्दा जो है कि भारत की कृषि में खाद्य सुरक्षा और जल तंत्र, यानी जल यानी पानी की क्या उपयोगिता है, पानी का क्या महत्व है, इसको लेके चर्चा में बना हुआ है। तो उस तरह से हम समझेंगे कि खाद्य सुरक्षा हासिल करने में भारत की क्या स्थिति है, कहाँ कमियाँ हैं, और अगर हम जल सुरक्षा के संदर्भ में, खाद्य और जल सुरक्षा के संदर्भ में समझें, यानी एक खाद्य सुरक्षा के संदर्भ में समझेंगे वहाँ पे क्या कमी है, और फिर जल को लेके अगर कृषि में जल की उपयोगिता या वो जो उपयोग है उसको लेकर क्या स्थिति है, क्या समस्याएँ हैं, क्या किया जाना चाहिए, इन सारे पहलुओं में समझेंगे। जैसे इसमें बताया गया है कि भारत 60 के दशक में हम सीप टू माउथ थे, मतलब आयात होता था तो हम खाना खाते थे। ये तो मैं आपको जब स्वामीनाथन जी का के के वाले उसमें बताया था तभी हमने बताया था। उससे चल के भारत ने आज बहुत महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल कर दी है, अपने 80 करोड़ जनसंख्या को मुफ्त में अनाज दे रहा है। और उसके बावजूद भी पिछले तीन सालों में जब दुनिया में रूस यूक्रेन संकट के बाद खाद्य का संकट बढ़ा है, 80 million ton metric ton MT जो है भारत ने खाद्यान्न को निर्यात भी किया है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है, लेकिन उसको लेके कुछ चुनौतियाँ भी हैं जिसको हम समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, ये चर्चा में क्यों है कृषि में या ज, उसमें जल का, क्योंकि 16 अक्टूबर को 16 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन, जिसे हम विश्व खाद्य संगठन एफ ए ओ संक्षेप में बोलते हैं, की स्थापना हुई थी। तो ये 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया में भारत, दुनिया भर में खाद्य और पोषण सुरक्षा को सुनिश्चित करना था जब इसका गठन किया गया था। और तब से लेके 1945 से लेके आज दुनिया खाद्य की सुरक्षा के संदर्भ में कितनी बड़ी है, इसको ज़रा देखते हैं। जब इसकी तरफ हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि पृथ्वी ने, जैसे अगर देखा जाए तो दुनिया में प्रचुर मात्रा में खाद्यान्न का उत्पादन हो रहा है। आज इतना खाद्यान्न का उत्पादन हो रहा है कि 8 अरब लोगों को भी उसकी पूर्ति हो पा रही है। जो समस्या है वह समस्या है कि अलग-अलग विभिन्न क्षेत्रों में पहुंच की, यानी खाद्यान्न की मात्रा तो है लेकिन वो पहुंच विभिन्न देशों में अलग-अलग है। जैसे भारत के पास अधिकता है, भारत वो कर रहा है, लेकिन अन्य देशों में जैसे अफ्रीका देशों में, वो भी उत्तरी अफ्रीका या पश्चिमी अफ्रीका देशों में इस तरह के खाद्यान्न के संकट हैं। और रूस यूक्रेन युद्ध के कारण और ये संकट और गहरा गया है और जलवायु परिवर्तन के कारण इसके और भी जटिल होने की संभावनाएं देखी जा रही हैं। लेकिन जो इस वर्ष के विश्व खाद्य दिवस की थीम है, जल ही जीवन है, जल ही भोजन है, किसी को भी पीछे न छोड़ें। यानी हमारा जो उद्देश्य है इसका कहने का कि जो जल है वो जीवन है। अगर आप देखेंगे तो हमारे शरीर का भी लगभग दो तिहाई से ज़्यादा हिस्सा पानी का बना हुआ है। ठीक है, तो और जो खाद्यान्न होता है, उत्पन्न होता है, वो भूमि होता है, लेकिन बिना जल के खाद्यान्न की भी आप उसको नहीं कह सकते हैं। जल कितना महत्वपूर्ण होता है कि अभी जो आप चंद्रयान जो छोड़ा गया था, चंद्रयान तीन, वो चंद्रमा के दक्षिणी हिस्से में जा रहा था। क्यों? क्योंकि वहाँ बर्फ़ को ढूंढा जा सके कि अगर किसी ग्रह पे, उपग्रह पे अगर पानी होगा तो वहाँ पे जीवन होगा, वहाँ पे जीवन की संभावनाएँ ढूंढी जा सकती है। इसलिए जल ही जीवन है, जल ही भोजन है। क्योंकि अगर ये चीज़ को समझना हो तो ये समझिएगा कि आज हम अगर एक किलो चावल हम खाते हैं, अगर एक किलो चावल हमारे खरीद के लाते हैं खाने के लिए, तो उसमें भारत में कम से कम तीन हज़ार से लेके पाँच हज़ार लीटर तक पानी एक किलो चावल के उत्पादन में लगता है। भारत में यही है, कभी ढाई हज़ार, कहीं किसी राज्य में ढाई हज़ार लग जाएगा, किसी हज़ार में राज्य में किसी फसल को पाँच हज़ार लग जाएगा, किसी फसल को ढाई हज़ार, किसी को दो हज़ार, यानी तीन से चार हज़ार लीटर पानी एक किलोग्राम चावल के उत्पादन में लगता है। यानी ऐसे ही ज़्यादातर फसलों के लिए है कि जो हम खाते हैं वो कहीं ना कहीं जल पे निर्भर होता है। इसलिए अगर हम जल को संरक्षित नहीं किए तो न हमारा जीवन संरक्षित रह पाएगा, न हमारा भोजन। इसी को केंद्रित है इस साल का विश्व खाद्य दिवस, यानी आज जो विश्व खाद्य दिवस मनाया जा रहा है उसका थीम यही है। इस पूरे साल भर उस पर ध्यान दिया जाएगा। ठीक है। अब अगर हम इस संदर्भ में भारत के, अब अब ये आज विश्व खाद्य दिवस है, तो इस संदर्भ में जो प्रोफेसर गुलाटी जी हैं वो भारत में खाद्य सुरक्षा और जल सुरक्षा के संदर्भ में समझने की कोशिश करते हैं। उसी तरह से हम धीरे-धीरे समझने की कोशिश करते हैं। जैसे खाद्य सुरक्षा हासिल करने में भारत की प्रगति। देखिए 1961 में हमारी स्थिति क्या थी कि हम आयात करते थे, यानी सीप टू माउथ, जहाज से मुंह में जाता था ना, हैंड टू माउथ जो कमाता है वो खाता है, सीप टू माउथ यानी जहाज से आता था आयात होके तो हमारा पेट भरता था। वहां से आज स्थिति ये हो गई है कि 2020 से 2023 के बीच में हम पिछले तीन सालों में 80 मिलियन मैट्रिक टन, पचासी मिलियन मैट्रिक टन यानी साढ़े आठ करोड़ मीट्रिक टन या 850 क्विंटल अगर हम कहो तो चावल हमने, चावल गेहूं खासतौर से और मक्का हमने निर्यात किया है। और कहीं ना कहीं विश्व में जो खाद्य संकट रूस यूक्रेन के कारण हो गया था उसको बचाए रखने में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान है। और वो भी उस समय जब कोरोना काल के बाद सरकार अपने 80 करोड़ जनसंख्या को खाद्य सुरक्षा गारंटी योजना के तहत तो दे ही रही थी, 80 करोड़ जनता को मुफ्त में भी खाद्यान्न दे रही थी जो पिछले दो साल दी थी, और इस साल अपनी जो खाद्य सुरक्षा गारंटी योजना के तहत जो 80 करोड़ देना है खाद्यान्न उसको मुफ्त कर रही है। यानी एक तरफ हम निर्यात भी कर रहे हैं, तब भी जबकि हम अपने 80 करोड़ जनसंख्या को पिछले तीन साल से लगातार मुफ्त में दे रहे हैं खाद्यान्न, और जो खाद्य सुरक्षा के तहत दे रहे थे दो साल में तो डबल कर ही रहे थे। यानी कहीं ना कहीं भारत की किसी खाद्यान्न की उपलब्धता को लेके ऊर्जा के सुरक्षा, मतलब जो खाद्यान्न में जब कह सकते हैं कि एनर्जी उसमें जो वाला पोर्शन होता है कार्बोहाइड्रेट इस तरह को लेकर सेल्फ सफिशिएंट दिखाई देती है। लेकिन यहाँ पे समस्या क्या है? ऐसा नहीं है कि ये आ, सब कुछ है, लेकिन यहाँ पे कुछ समस्या भी है। समस्या क्या है कि यहाँ पे उपलब्धता या उसकी नहीं है, ठीक है। अच्छा, कुछ और देख लेते हैं, जैसे दुग्ध उत्पादन में भी उन्नीस सौ इक्यावन में, में सत्रह मीट्रिक टन था, आज बाईस तेईस यानी पिछले साल दो सौ बाईस मीट्रिक टन हम दूध का उत्पादन कर रहे हैं और दुनिया में ये सबसे ज़्यादा है, हम सबसे ज़्यादा दूध उत्पादक हैं। मुर्गी पालन, मत्स्य पालन, इन सभी क्षेत्रों में हमने उल्लेखनीय प्रगति की है। लेकिन उत्पादन के स्तर पे होने के बावजूद भी अभी भी हमारे यहाँ समस्या है, वह है पौष्टिक भोजन की सभी तक पहुंच सुनिश्चित होना। क्यों? क्योंकि अगर आंकड़े देखें, उपलब्धता तो है अनाज की, लेकिन अभी पौष्टिक भोजन यानी उसमें पौष्टिक भोजन क्या होता है, जो हमारे संपूर्ण पोषक तत्व पोषण को सुरक्षित करे, है ना। उसमें क्या होता है, उसमें ये होता है कि सिर्फ ऊर्जा ही ना हो, उसमें प्रोटीन भी होना चाहिए, उसमें फैट भी होना चाहिए, उसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट और विटामिन्स भी होनी चाहिए, जो हम एक स्वस्थ शरीर के विकास के लिए उपयोगी हो, उसको लेके चुनौती बनी हुई है। जैसे पर्याप्त पौष्टिक भोजन तक पहुंच कई लोगों के लिए एक चुनौती बनी हुई है। जब ये पर्याप्त रूप से पौष्टिक भोजन नहीं मिलता है तो वो जो जनसंख्या हो जाती है वो मालनरिश्ड या कुपोषित हो जाती है। तो देखिए, भारत की लगभग सोलह दशमलव छः प्रतिशत आबादी कुपोषित है। ये जो लेटेस्ट फैमिली हेल्थ सर्वे होता है दो हज़ार बीस बाईस का, उसमें यह है कि भारत की लगभग सोलह दशमलव छः प्रतिशत आबादी कुपोषित है, मालनरिश्ड है, यानी कि कहीं ना कहीं न्यूट्रिएंट या पोषण की कमी के कारण है। सिर्फ उसमें ऊर्जा की बात नहीं हो रही है, उसमें ये कई सारी पहलू चीज़ें शामिल होती हैं। और अगर हम बच्चों के संदर्भ में देखें, पाँच साल पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में तो पैंसठ प्रतिशत बच्चे ठिगने या स्टंट हैं। ठिगने बच्चे यानी जिनकी उम्र के अनुसार उनकी ऊंचाई कम है, और बत्तीस प्रतिशत बच्चे कम वजन हैं। कम वजन मतलब अपने उम्र के अनुसार उनकी ऊंचाई और उनका वजन कम है। स्टंट यानी उम्र के हिसाब उनका ऊंचाई भी कम है, उम्र के हिसाब उनका वजन भी कम है। देखिए यहाँ पे बाल बर्बादी या चाइल्ड वेस्टिंग होता है, वो होता है कि ऊंचाई के हिसाब से अगर उनका वजन कम हो तब वो चाइल्ड वेस्टिंग या वो गंभीर रूप से कुपोषित कहा जाता है। जो आंकड़े भी देखा जाए, वैसे तो अभी ग्लोबल हंगर इंडेक्स बहुत बता रहा है, लेकिन अगर कुपोषण पोषण ट्रैकर के थ्रू देखा जाए तो 7.2 परसेंट बच्चे भी भारत में क्या हैं, बाल बर्बादी या चाइल्ड वेस्टिंग के अधीन अंतर्गत आते हैं, जो कहीं ना कहीं गंभीर चिंता का विषय है। ठीक है, तो इस तरह से जिस तरह से इस इस मामले में प्रगति हो रही है, ये कह रहे हैं कि भारत 2030 तक जो शून्य भूख, जीरो हंगर, जिस जीरो हंगर में क्या है, कुपोषण रहित, यानी जो इस तरह की जो समस्या है कि पर्याप्त पौष्टिक भोजन की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित हो, यानी कोई भूखा न रहे, ये जो एसडीजी लक्ष्य है उसको प्राप्त करने में सक्षम नहीं हो पाएगा अगर हम इस पे ध्यान नहीं दिए तो। ठीक है, इसी के लिए आपको देखा होगा कि सरकार जो है 11 अक्टूबर को जो बच्चों के लिए जो है वो पोषित आंगनवाड़ी केंद्रों में जो कुपोषित बच्चे हैं उनके लिए नया प्रोटोकॉल लाया है। ठीक है, तो सही कहीं ना कहीं सरकार इस दिशा में काम कर रही है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं कि भारत अब अगला जो है कि भाई जल जीवन है, जल भोजन है, तो खाद्य सुरक्षा में हम सफिशियंट हैं, हम निर्यात भी कर रहे हैं, लेकिन अभी समस्या क्या है, जो न्यूट्रिएंट्स पोषक तत्वों की सुरक्षा। लेकिन हम अपने खाद्य सुरक्षा के संदर्भ में जो जल ही भोजन वाला पहलू है उसको लेके कहाँ तक है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो भारत भारत अपने जल संसाधनों का उपयोग कृषि में कैसे कर रहा है। ठीक है, जब भारत के आंकड़ा देखते हैं तो भारत में जो है पूरी जो दुनिया की जलवायु है, जो दुनिया की जितनी आबादी है उसका 18% आबादी भारत में रहती है। ठीक, एक 140 करोड़ आबादी रहती है, तो टोटल जो दुनिया की आबादी है उसका 18% आबादी भारत में रहती है। लेकिन अगर उसके अनुसार जल की मात्रा, जल मतलब मीठे जल या फ्रेश वाटर की मात्रा जो नदियों में पाया जाता है, जो झीलों में पाया जाता है, झीलों में भी वो भी सागरी झीलों में नहीं, जो नदियों में पाया जाता है, जो झीलों, तालाबों, ग्राउंड वाटर में पाया जाता है, ये सब फ्रेश वाटर होते हैं। मीठा जल जो पीने के काम आता है, जो सिंचाई आदि के काम आता है। ठीक है, उस मामले में ये आंकड़ा हमारा अगर देखें, दुनिया में 18% आबादी है और केवल 4% जो है हमारे पास पानी, मीठे पानी के संसाधन हैं। तो और हम उपयोग कैसे करते हैं, यानी जितनी हमारे पास आबादी है उसके रिस्पेक्ट में जो दुनिया का मीठे पानी का संसाधन है वो हमारे पास उस रेशियो में नहीं है। यानी प्रति व्यक्ति के आधार पर देखा जाए तो हमारे यहाँ पानी का, मीठे पानी का संसाधन कम है, यानी हमें ज़्यादा सोच समझ के खर्च करना चाहिए। लेकिन हम कर कैसे रहे हैं? कृषि क्षेत्र में जहाँ तक देखें कि इस जल का अधिकांश भाग क्या होता है, कृषि में उपयोग किया जाता है। एफएओ यानी विश्व खाद्य संगठन बताता है कि हम 90% जो जल का खपत कर रहे हैं कृषि में, वहीं भारतीय केंद्रीय जल आयोग कहता है कि नहीं, हम 78% कर रहे हैं। ठीक है, यानी भारतीय विश्व खाद्य संगठन कहता है कि भारत की कृषि में 90% मीठे जल का उपयोग किया जा रहा है और केंद्रीय जल आयोग कह रहा है कि 78% कर रहे हैं। यानी कुल मिला के सभी बता रहे हैं कि तीन चौथाई से ज़्यादा हम पानी का इस्तेमाल, यानी अपने जो है करीब तीन चौथाई से ज़्यादा, यानी 80 परसेंट, अठहत्तर और अस्सी में क्या अंतर है, 80 परसेंट हम अपने जल का इस्तेमाल और खाद्य संगठन तो 90 कह रहा है, हम कृषि में कर रहे हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं अगर हमारी कृषि इस पानी को लेके उसको सतत या सक्षम नहीं होगी या कार्यकुशल नहीं होगी या मितव्ययी नहीं होगी, कृषि कार्यों में हम मितव्ययता पानी को लेकर नहीं अपनाएंगे तो हम एक गंभीर संकट की तरफ जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि जनसंख्या तो बढ़ रही है और ऐसे में जब जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी तो हमें और खाद्यान्न की ज़रूरत पड़ेगी, और जब और खाद्यान्न की ज़रूरत पड़ेगी तो हमें और पानी की ज़रूरत होगी। तो हो सकता है कि जो ये पानी है वो हम 90 की जगह या 78 की जगह 90 100% कर ले, 100 तो नहीं करेंगे, लेकिन ये, लेकिन उसी समय हमारी जनसंख्या बढ़ रही है, साथ साथ में हमारे यहाँ विकास भी बढ़ रहा है, हमारे यहाँ संसाधन हम विकसित होते भी जा रहे हैं, और जब देश विकसित होता है तो शहरीकरण बढ़ता है, अच्छे जो है रियल एस्टेट सेक्टर का विकास होता है, ऐसे बहुत क्षेत्रों में भी उद्योग का विकास होता है जिनको भी पानी की बहुत बड़ी मात्रा की ज़रूरत पड़ती है। यानी कि अब फोकस कृषि से लेकर उद्योग की तरफ भी हो रहा है। अभी कुछ दिन पहले जब मैंने कावेरी जल संकट पढ़ाया था बेंगलोर के मामले में, तो ये बताया था कि ये अलग बात है कि वहाँ के खाद्यान्न को लेकर समस्या कम हो रही, लेकिन वहाँ के बंगलुरु और इस तरह के शहरों में पेयजल और शहरी आवश्यकता के लिए पानी की ज़रूरत बनी हुई है। ठीक है, तो ये सब कारण है कि बढ़ती आय के साथ ही न केवल अधिक भोजन बल्कि पीने के उद्देश्यों के साथ साथ विनिर्माण और बढ़ते शहरीकरण के लिए भी पानी बना बचाने की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ों के लिए ये बता रहे हैं कि कैसे हमारे यहाँ पानी वैसे भी प्रति व्यक्ति आधार पे कम है, लेकिन जो है भी उसका हम अधिकांश हिस्सा किसमें, खेती में उपयोग कर रहे हैं, जबकि हमें इन क्षेत्रों में भी पानी की ज़रूरत पड़ेगी जैसे जैसे हम और विकसित होते जाएंगे, और विकसित तो होना ही है, इसको तो हम कोई मान नहीं सकते हैं। तो भारत में कृषि में जल उपयोग की क्या रणनीति होनी चाहिए? देखिए, जो कृषि में जल के उपयोग की रणनीति है, हमें दो तरफ से ध्यान देना होगा। एक पूर्ति पक्ष, सप्लाई साइड, और दूसरा डिमांड साइड, यानी जो कृषि में जल की मांग है, यानी हमें कृषि के लिए जल की आपूर्ति को भी बढ़ाने की ज़रूरत है और डिमांड जो है उसको भी कम रखने की ज़रूरत है, यानी कृषि, तभी कृषि क्षेत्र सतत हो सकता है। और जो डिमांड साइड है, इसके लिए जो भारतीय कृषि आयोग था स्वामीनाथन सर के उसमें उसने कहा था कि पर ड्रॉप मोर क्रॉप, हमें ऐसी फसलें चाहिए जो पानी की प्रत्येक बूंद से ज़्यादा ले, यानी हमें ऐसी फसल चाहिए जो अधिक पानी की खपत की जगह कम पानी में ही पैदावार दे। ठीक है, तो पहले आपूर्ति पक्ष की तरफ देखते हैं। जब आपूर्ति पक्ष की तरफ देखेंगे तो हमें क्या करना है, जलाशयों में मानसून के मौसम में जो हमें रिजर्वायर बनाना चाहिए, क्योंकि जो हमारा मानसून का मौसम का पानी है हम उसे इकट्ठा कर सके।
पानी का बफर स्टॉक बढ़ाना चाहिए और चेक डैम और वाटर सेट बनाना चाहिए जिससे भूजल को रिचार्ज किया जा सके। हमारा अधिकांश जल क्या होता है, वर्षा का तो पानी हमको बहुत मिलता है, वो समस्या नहीं है, लेकिन हम उसको रोक नहीं पाते और सागरों में बह जाता है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें रिजर्वायर बनाने की ज़रूरत है, हमारे वाटर सेट मैनेजमेंट की ज़रूरत है, भूजल रिचार्ज करने की ज़रूरत है, ताकि हम अपने मीठे पानी के या स्वच्छ जल के स्टॉक को मेंटेन रख सकें। ये तो हुआ आपूर्ति पक्ष। दूसरा पक्ष है जो वो है, अ, सब, अ, डिमांड, उसमें क्या है, उसको अधिक तर्कसंगत और कुशल उपयोग करना पड़ेगा। हमें ऐसी फसलें उत्पादन करने की ज़रूरत है जो कम से कम पानी में ही अधिक उत्पादन कर सकें, या जो, जो अगर हम ज़्यादा, अ, अ, पानी वाली खपत वाली फसलें उत्पादन कर रहे हैं तो हमें ऐसी फसलों को तरफ जाना चाहिए जो कि खाद्यान्न की सुरक्षा को भी सुनिश्चित कर सकें, कृषकों की आय में भी वृद्धि कर सकें और पानी का भी कम से कम खपत कर सकें। ठीक है, तो इस तरह से इसमें क्या होगा, इसके लिए न केवल भारतीय सिंचाई क्षेत्र में संस्था-, संस्थागत सुधार करने की यानी स्ट्रक्चरल या इंस्टीट्यूशनल चेंज करने की ज़रूरत है, बल्कि पानी और बिजली के मूल्य निर्धारण में भी सुधार की आवश्यकता है। ये कहते हैं जैसे पहले के लिए कि संस्थागत सुधार की आवश्यकता क्यों है, तो कहते हैं कि आज जो है जैसे जो डिमांड वाला, सॉरी सप्लाई वाला, कि आज भारत की कृषि लगभग 50% सिंचित है, मतलब 50% से थोड़ा सा ज़्यादा जो है वो, अ, वो कह सकते हो कि निश्चित सिंचाई की व्यवस्था है, लेकिन बाकी जो 50% है वो मानसून का जुआ है। इसको बढ़ा के अगर हम जलवायु परिवर्तन से बचना चाहते हैं तो कम से कम 75% तक ले जाना पड़ेगा। लेकिन उसके सामने समस्या ये है कि हमारे यहाँ जो है इसको करने के लिए 50% से 75% तक ले जाने के लिए कृषि, अ, जो सिंचाई व्यवस्था को बड़े पैमाने पर निवेश की आवश्यकता होगी, और निवेश को लेके समस्या है। जैसे हमारा सब, अगर हम सरकार की तरफ देखें, सरकार में अगर केंद्र सरकार देखें तो उसमें जो ज-, बड़े जलाशयों और नहरों में निर्माण, उसमें निवेश में उसके लिए बहुत पैसा चाहिए, और सरकार ऑलरेडी हर साल लगभग 4 लाख करोड़ खाद्य सुरक्षा यानी जो, जो एमएसपी पे खरीदती है या जो उर्वरक, खाद्य और उर्वरक सब्सिडी के रूप में हर साल सरकार लगभग 4 लाख करोड़ का, अ, उस पे, उसके एक्सचेकर या उसके राजकोष पे भार आ रहा है। ऐसे में सरकार इससे अलग यानी इतने बड़े भार को से अलग बहुत ज़्यादा नहीं इन्वेस्ट कर पाए, ऐसा संभव नहीं हो पा रहा है, क्योंकि क्षमता होती है ना, क्योंकि वो अपना अधिकांश किस पे सब्सिडी पे दे रही है, खाद्य सुरक्षा, खाद्य सब्सिडी और उर्वरक सब्सिडी। जहां तक राज्यों की बात है, ये बताते हैं कि राज्य सरकारें, उनके पास पैसा संसाधन तो छोड़ो, वो बिजली को, जैसे कि किसानों को वो फ्री बिजली देते हैं, जो है सिंचाई के लिए। और हमारे यहाँ भी जो रिपोर्ट आई है जनसंख्या में कि ज़्यादातर जो अब आगे जो नलकूप लगे हैं, जो नलकूपों में ज़्यादातर व्यक्तिगत स्तर पर लगाए गए हैं, छोटे किसानों द्वारा लगाए गए हैं और ज़्यादातर इलेक्ट्रिसिटी से हैं। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी फ्री फ्री है, तो उसमें क्या कर रहे हैं, वो मनमाना पानी निकाल रहे हैं जिससे ग्राउंड जल नीचे जा रहा है। तो ये उसकी समस्या। अब जैसे ये कह रहे हैं कि जो जलाशय है या जो नहर तंत्र है उसमें निजी क्षेत्र को किया जा सकता है, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाता है क्योंकि हमारे यहाँ जो सिंचाई है वो लगभग फ्री है। तो जब लगभग फ्री होगा तो वो जला निजी क्षेत्र जैसे रोड बनाते हैं तो क्यों? क्योंकि रोड पे वो टोल लेते हैं, लेकिन सिंचाई में अगर वो रिजर्वायर बनाए या नहर बनाए तो उसका उनका जो रेवेन्यू लगाएंगे उसकी आपूर्ति कैसे होगी। इसलिए जो सप्लाई साइड है उसको लेके समस्या बनी हुई है। ऐसे में जब सप्लाई साइड की समस्या है तो ऐसे में भारतीय कृषि जलवायु को लेकर सुभेद्य बनी हुई है। तो आगे क्या भारत में क्या किया जाना चाहिए या आगे का रास्ता क्या होना चाहिए, तो उसमें क्या है कि जो डिमांड साइड है उसी में ही आमूलचूल परिवर्तन करना होगा। क्यों? क्योंकि जैसे इन्होंने एक रिसर्च किया, क्यों? सबसे पहले महत्वपूर्ण है कि हमें भूमि उत्पादकता यानी प्रति हेक्टेयर कितना उत्पादन हो रहा है, उससे जल उत्पादकता यानी पर मीटर, पर क्यूबिक मीटर या पर लीटर कितना उत्पादकता हो रहा है, इस पे ध्यान देना पड़ेगा। क्योंकि हम अभी भूमि पे बहुत कि हमारी ज़मीन से कितना उत्पादन हो रहा है उस पर तो बहुत ध्यान दे दिए हैं, लेकिन प्रति लीटर या प्रति क्यूबिक मीटर जो है जल से हम कितना उत्पादन कर रहे हैं, इसमें हमारी स्थिति बहुत खराब है। हमें बहुत अधिक टन हेक्टेयर नहीं बल्कि प्रति घन मीटर सिंचाई से अधिक उत्पादन, वही पर क्रॉप पर ड्रॉप मोर क्रॉप की जरूरत पड़ेगी। हम उत्पादकता को जल के नज़रिए से देखने की ज़रूरत है कि हम कितना जल उपयोग करके, कितना पानी उपयोग करके कितना उत्पादन कर रहे हैं। इस संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों पर भारतीय अनुसंधान परिषद I C R I E R, जिसके प्रोफेसर, जिसमें ही प्रोफेसर हैं गुलाटी, जिनका ये उस पे है इंडियन एक्सप्रेस में, इन्होंने कहा कि आई, इसने I C R I E R ने पंजाब के 10 प्रमुख फसलों पर सभी जिलों में उसने अध्ययन किया। अध्ययन में पाया कि पंजाब में चाहा जहां चावल यानी कि भूमि उत्पादकता यानी पर हेयर पर हेक्टेयर उत्पादन पंजाब में चावल की सबसे ज़्यादा है, लेकिन अगर जहां सिंचाई जल की उत्पादकता की बात करें तो वहां पे ये न्यूनतम है। यानी पंजाब में भूमि की उत्पादकता तो चावल की बहुत है, लेकिन जल की उत्पादकता यानी जो एक सर्टेन अमाउंट ऑफ जल चाहिए उसमें पंजाब में ज़्यादा उपयोग हो रहा है। इससे क्या है, पानी के इस्तेमाल के मामले में पंजाब चावल के सबसे अकुशल उत्पादकों में से एक है। साथ ही में पंजाब में धान की खेती में लगभग पाँच टन हेक्टेयर कार्बन उत्सर्जन भी होता है। पर हेक्टेयर पाँच टन का कार्बन यानी कार्बन फुटप्रिंट भी बढ़ा रहा है और जल के मामले में भी अविवेकशील दोहन हो रहा है। उसके लिए कहीं ना कहीं जो है आप देखिए उसमें ये भी है कि I C R I E R ने पाया कि वहाँ पे धान की खेती में जो है उर्वरक और खाद्य सब्सिडी, उर्वरक और इसके सब्सिडी से लगभग तीस हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर भी दिया जाता है। यानी जो किसान धान की खेती करते हैं, जो उसमें बीज और इस तरह की चीज़, जो उसमें उर्वरक प्रयोग करते हैं और जो बिजली आदि फ्री लेते हैं, उस पर लगभग प्रति हेक्टेयर तीस हज़ार रुपये खर्च सरकार सब्सिडी के रूप में सरकार का आता है। तो देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये, कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो है धान की खेती की तरफ वो लोग किसानों को ले जा रहा है, जो कि जल की उत्पादकता कम कर रही है और जो है जो कार्बन उत्सर्जन को भी बढ़ावा दे रहा है। इससे क्या हो रहा है कि पंजाब के जो है ना जल का आपदा दिख रहा है, क्योंकि लगभग अड़त-, अ, 78% ब्लॉक जो है डार्क जोन में पंजाब में चले गए हैं। तो ये सुझाव देते हैं कि सरकार जैसे तीस हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर तो सब्सिडी दे ही रही है एक तरह से धान के उत्पादन में, तो ऐसे में सरकार को प्लान बनाना चाहिए जो हरे जल, ग्रीन वाटर, ग्रीन वाटर ये होता है जैसे ब्लू वाटर जो नदियों तालाबों में होता है, ग्रीन वाटर जो कृषि क्षेत्र में या जो जल जो कृषि क्षेत्र में जो उपयोग होने वाला जल है, कि हम कैसे कृषि क्षेत्र में जल को बचाएँ, उसको बोलते हैं ग्रीन वाटर। ठीक है, तो ग्रीन वाटर की तरफ जाएँ हम, धान की जगह ऐसे फसल, यानी पंजाब में या देश के अन्य राज्यों में भी जहां किसान धान या गन्ना जैसे अधिक जल उत्पादन वाले खेत जैसे उत्पादन वाले फसलों की जगह अगर ऐसे दलहन उपजाएं, तिलहन उपजाएं या मोटे अनाज मिलेट्स उपजाएं, तो उनको सरकार जैसे भाई आप चावल के लिए तो एक एवरेज आपका तीस हज़ार प्रति हेक्टेयर आ ही रहा है, अगर ये आप उनको प्रोत्साहन के रूप में भी दें तो किसान क्या कर सकते हैं, इधर शिफ्ट हो सकते हैं। तो किसान का हम खाद्य सुरक्षा, क्योंकि हमारे पास जो है एक अभी क्या है, अभी हम धान गेहूं और उसमें तो मोटे अनाज में हो गए हैं, लेकिन दलहन तिलहन में कमी है, इसलिए हमारा पोषण तत्व भी गड़बड़ाता है और हम बहुत कुछ आयात पे निर्भर करते हैं। हमें कनाडा से क्या मसूर की दाल आयात करनी पड़ती है, सोचिए। हाँ, तो ऐसे में क्या है कि अगर हम इधर शिफ्ट कर दें इस सब्सिडी को, अगर हम ऐसे कृषि उपज उपजाने के लिए कि जो किसान जो इस तरह के फसल उपजाएं, अगर उन्हें दें, यानी उनका दाम ज़्यादा दें, सीधी सी बात है, जो सब्सिडी उधर जा रही है उधर हम अगर दाम बढ़ा दें उनका कृषि जो उसमें, तो क्या होगा, हमारे खाद्यान्न की भी सुरक्षा होगी, कृषकों की भी सुरक्षा हो जाएगी, जल की भी सुरक्षा हो जाएगी, जमीन की भी सुरक्षा हो जाएगी, और ये सारी सुरक्षित हो गए तो अपने आप हमारा खाद्यान्न, पर्यावरण और ओवरऑल हमारा कह सकते हैं कि जो कह सकते हैं कि हमारा विकास जो होगा सतत विकास की तरफ हो जाएगा। ये, ये सारी बातें ये कह रहे हैं। ठीक है, चलिए आते हैं कुछ कुछ इसी से जुड़ा हुआ टॉपिक है। केंद्र सरकार ने ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम शुरू किया है। ये सिर्फ कृषि के क्षेत्र में ही नहीं है, सभी क्षेत्र में है।
देखिए 2021 में प्रधानमंत्री जब सम्मेलन में गए थे तो उन्होंने पर्यावरण सम्मेलन में, तो उन्हें मिशन लाइफ, लाइफ माने लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट, वो आम जनजीवन जो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन है उसको आम जनजीवन के, जी, आम जनजीवन का या लाइफ स्टाइल का हिस्सा बनाने की बात कही गई है। उसी में ही ये ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम प्रोग्राम शुरू करने की बात कही गई थी। उसको लेकर जून में एक प्रोस्पेक्टिव दिया गया था मॉडल, जिसको लेकर अब अक्टूबर में इसको जो है सरकार ने लागू कर दिया है, जिसमें शुरुआती चरण में मेन बल है कि जल संरक्षण और वनीकरण पे ध्यान दिया जाएगा कि कैसे जो व्यक्तिगत स्तर पे, सामुदायिक स्तर पे, औद्योगिक स्तर पर, यानी जो इंडस्ट्रीज हैं उनके द्वारा पर्यावरण के संरक्षण के लिए जो ग्रीन, ग्रीन पर्यावरण संरक्षण मतलब ग्रीन के क्षेत्र में जो सात आठ बातें कही गई हैं, आठ चीज़ें हैं, इनके विकास के लिए, इनके क्षेत्र के लिए जो काम करते हैं उनको एक इकाई के रूप में गिना जाएगा और उसको क्रेड, क्रेड, ग्रीन क्रेडिट दिया जाएगा, जिसको वो क्रेडिट जो बाजार होती है जहाँ पे ग्रीन क्रेडिट ट्रेड किया जा सकता है उसको वो खरीद बेच सकते हैं। यानी सरकार जो कानूनी ज़रूरतें हैं, भाई आप सरकार, सरकार ने जो है इन अपना स्वतः का एक डिटर्मिनेंट कर दिया है ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन और इस तरह की चीज़ों के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए, तो उसमें क्या होगा कि इसको स्वतः से प्रेरित है, हमें ज़्यादा ज़्यादा ग्रीन कार्ड, ग्रीन क्रेडिट मिलेगा तो हम उसको बेच के पैसा कमाएंगे। तो हम ऐसे जैसे अभी जो बता रहे थे ना कि वैसे किसानों को जो कि अब जैसे ये पता है कि धान का उत्पादन जो है ग्रीन हाउस गैस भी बढ़ा रहा है और पानी भी ज़्यादा खर्च कर रहा है, ऐसे में अगर जो किसान धान की जगह मक्का उत्पादन करता है या मोटे अनाज का उत्पादन करता है या दलहन उत्पादन करता है तो निश्चित रूप से वो क्या किया, वो ग्रीन क्रेडिट को वो जनरेट करेगा। तो इस तरह की चीज़ें तो वो बता रहे हैं सरकार की तरह, लेकिन अगर जनरेट करता है और इसको क्वांटिफाई कराया जा सकता है, या जो अभी किसान जो है जो धान का जो धान या इस तरह का जो पुआल है उसको जला देता है या उसको यूं ही छोड़ देता है, अगर उसको ले जाके बेचता है तो पैसा भी आएगा और उसको सही ढंग से उसका, उसको, उसका सही ढंग से निपटारा करता है, तो उस तरह की चीज़ें क्या होंगी, ग्रीन क्रेडिट में जुड़ेंगी, जिसको वो खरीद बेच करके एडिशनल इनकम जनरेट कर सकता है, जो कहीं ना कहीं प्रेरित करेगा इस तरह की चीज़ों को करने के लिए। ठीक है, प्रोत्साहित, स्वप्रोत्साहित योजना है पर्यावरण के क्षेत्र में आम लोगों को, आम संस्था, आम लोगों को, संस्थानों को, नगरपालिकाओं को, यानी इस तरह की जो निकाय हैं उनको शामिल करना है कि कैसे इस पर्यावरण के क्षेत्र में काम किया जा सके। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या है। तेरह अक्टूबर को इसको केंद्र सरकार ने जो है पर्यावरण मंत्रालय ने इसको, केंद्रीय पर्यावरण वन मंत्रालय ने 13 अक्टूबर 2023 को ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम को अधिसूचित किया है। यह व्यक्तियों, उद्योगों, स्थानीय निकायों को प्रोत्साहित करेगा कि विभिन्न क्षेत्रों में उनके स्वैच्छिक पर्यावरणीय कार्यों के लिए डिजाइन किया गया है और अपनी तरह का पहला बाजार आधारित उपकरण है। क्योंकि अब क्या है कि आप अच्छा काम करोगे तो आपको एक ग्रीन क्रेडिट मिल जाएगा, उसको आप किसी और को, जैसे कोई उद्योग है उसकी, उसको कार्बन ज़्यादा कम करना है, जैसे आपने पेड़ लगा दिया, सपोज that समझो कि हम व्यक्ति हैं, हम एक किसान हैं, हमने पेड़ लगा दिया, हमने बांस लगा दिया, हमने पेड़ लगाया, हमने उसको ये हुआ कि उससे एक क्वांटिफाई होगा कि कितना कार्बन हमने बचाया, मतलब कि कितना कार्बन का उत्सर्जन कम किया या कितना कार्बन डाइऑक्साइड को हमने अवशोषण किया, उसको क्वांटिफाई करके हमको कार्बन क्रेडिट मिल गया। अब उस कार्बन क्रेडिट हमारे पास है और कोई उद्योग है जो कि मान लो सीमेंट उद्योग है, वो चाह के भी बहुत ज़्यादा तक जो है हद तक वो, वो कई बार क्या होता है कि वो सस्ती बिजली पे निर्भर है या इस तरह की चीज़ों पे निर्भर है कि वहाँ पे कार्बन का उत्सर्जन होना ही होना है। ऐसे में वो क्या, या निर्माण उद्योग है, कोई कंस्ट्रक्शन उद्योग है, वहाँ भी कार्बन का होगा, तो वो क्या करेंगे, वो बहुत ज़्यादा नहीं कर पाएंगे, तो मार्केट से ऐसे ग्रीन क्रेडिट खरीद के अपनी जो उनकी कार्बन जो ज़्यादा कर रहे हैं उसके उत्सर्जन को पूरा कर सकते हैं। तो एक तरह से क्या है कि ये व्यापार के आधार पे, पुश और पुल फैक्टर के आधार पे, जैसे वो मार्केट में जब लोगों को वो ज़्यादा उत्सर्जन करना होगा तो खरीदने वाले ज़्यादा हो जाएंगे, तो अपने आप जो, अ, ग्रीन कार्ड वो कर रहे हैं, ग्रीन क्रेडिट, उनकी मांग अपने आप बढ़ जाएगी। ठीक है, तो जब ग्रीन कार्ड, अ, ग्रीन क्रेडिट की मांग बढ़ जाएगी, ग्रीन क्रेडिट मतलब एक तरह से कोई चीज आपने उत्पादन किया, यानी कार्बन को आपने सोखा या कार्बन को कम उत्पादित किया, उसके लिए आपको मान लिया चलो एक बॉन्ड मिल गया या एक क्रेडिट मिल गया कि आपने एक टन कार्बन को कम किया या सौ टन कार्बन को कम किया। अब इसका कम किया तो क्या मिलेगा, तो उसको क्या है कि अब आप व्यापार में, अ, बाजार में एक बेचने की व्यवस्था है जहां बता देंगे कि हाँ भाई हमने सौ टन कार्बन कम किया है। अब किसी और व्यक्ति को जो है पचास टन कार्बन वो ज़्यादा उत्सर्जन कर रहा है, तो वो क्या कर लेगा, वो मार्केट से कार्बन वो, अ, जो है ग्रीन क्रेडिट खरीदेगा। तो हम हैं तो हमारा जो दाम फिर मार्केट के आधार पे तय होगा। तो ऐसे अगर ज़्यादा खरीदने वाले होंगे तो फिर धीरे-धीरे लोग जो है, अ, ग्रीन प्रौद्योगिकी को अपनाने के तरफ जाएंगे, या किसान भी होंगे, अ, वनीकरण ले जाएंगे, स्वच्छ पर्यावरण ले जाएंगे। तो अभी जो शुरुआती फोकस है वह है किस पे, वन वन संरक्षण या वनीकरण और जल संरक्षण पे है। ठीक है, बाकी उसमें आठ चीज़ें और है उस पे है। तो देखिए यह एक क्या है, घरेलू स्वैच्छिक बाजार तंत्र है, स्वैच्छिक वॉलेंटरी, कोई फोर्स नहीं कर रहा है, आपको प्रेरित किया जा रहा है कि आप स्वतः से ही ऐसा काम करें जिससे आपको ग्रीन क्रेडिट मिल जाए और उसको फिर आप बेच सकेंगे। भाई मिल तो जाए ग्रीन क्रेडिट, लेकिन उस ग्रीन क्रेडिट क्या करेंगे क्या, उसे पेट तो नहीं भरेगा, लोग यही कहते हैं। तो जब वो मार्केट में बेच के आपको पैसा भी मिलेगा तो आप उस प्रक्रियाओं को जरूर अपनाने में के लिए प्रेरित होंगे, जिससे क्या होगा, आपकी आय बढ़ेगी और फिर अंततः किसको, पर्यावरण को ही इससे लाभ होगा। ठीक है, इसे वही सरकार ने लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट में लाया था। ग्रीन क्रेडिट की विशेषताएं क्या है, देखिए, अपने प्रारंभिक चरणों में, अपने प्रारंभिक चरणों में इसमें दो प्रमुख गतिविधियों पर ध्यान है, जल संरक्षण और वनीकरण। ग्रीन क्रेडिट को बेचा खरीदा जा सकता है और उन्हें अर्जित करने वाले इन ग्रीन क्रेडिट को प्रस्तावित घरेलू बाजार मंच पर बिक्री के लिए रख सकेंगे। ठीक, बाकी इसमें आठ क्षेत्रों की पहचान की गई है, इसमें लिखा हुआ है, आपके पास नोट्स में भी है जो पीडीएफ दिया जाएगा। कौन-कौन सा है, वृक्षारोपण, जल संरक्षण, स्थायी कृषि, सस्टेनेबल कृषि, कचरे का प्रबंधन, वायु प्रदूषण में कमी, मैंग्रोव संरक्षण पुनर्स्थापना, इको मार्क। ये सरकार द्वारा कि जो, जो लोग जो है ग्रीन प्रौद्योगिकी आधारित करेंगे उनको इको मार्क पुरस्कार दिया जाता है, टिकाऊ भवन और बुनियादी ढांचा। ये आठ क्षेत्र हैं जिसकी, जिसको, जिन क्षेत्रों में इसको पहचाना किया गया है। ठीक है, इससे लाभ क्या होगा, निश्चित रूप से इसको अपनाने से जो है पर्यावरण के दृष्टि में जो स्वतः आधारित है ना, जो लाइफ स्टाइल, पर्यावरण का रक्षा या कम कार्बन उत्सर्जन, ये व्यक्तियों के, संस्थाओं के, निकायों के, उद्योगों के वो, वो स्वेच्छा से उनके जीवन का हिस्सा बन सकता है, क्योंकि ये उनको प्रोत्साहित करेगा। जो, जो जनरेट कर रहा है उसको लाभ मिलेगा, जो खरीद रहा है उस पर प्रेशर बनेगा, तो इसलिए वो क्या करेगा, दोनों लोग कोशिश करके इसको कम करने की कोशिश करेंगे। लेकिन विशेषज्ञों ने कहा कि इसको लेकर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है कि ग्रीन क्रेडिट कहीं ग्रीन वॉशिंग का जो है, ग्रीन वॉशिंग के तरीके से, यानी जो लोग हैं ग्रीन क्रेडिट के नाम पे ग्रीन वॉशिंग ना करें। अब ग्रीन वॉशिंग क्या होता है, व्हाइट वॉश तो आप जानते हैं, कमरा बहुत गंदा है, लेके ब्रश से वाइट वाइट सब पोत दीजिए। तो उसी तरह से ग्रीन वॉशिंग भी क्या करेगा, कमरा जो है, यानी कमरा मतलब आप जिस प्रक्रिया से उत्पादन कर रहे हैं, कोई कंपनी कहेगी कि हमने तो सौर सोलर ऊर्जा क्या किया, लगाया है, अब उससे हमको इतना क्रेडिट मिल गया और उसका फायदा लेके वो अपना कार्बन क्रेडिट कम कर सकती है या बेच सकती है। लेकिन पता चला कि वो सोलर ऊर्जा लगा है, नहीं लगा है, चला है, नहीं चला है, इसी तरह से पेड़। तो वही विशेषज्ञ क्या रहे हैं कि ग्रीन वॉशिंग ना हो जाए केवल, कि केवल जो है पेपर पे सारा काम हो जाए, उससे लेन देन खरीदारी हो जाए, और वास्तव में जो है अर्थ जो पर्यावरण है उसमें कुछ भी ना हो। तो इसके लिए हमें एक ऐसा तंत्र बनाना चाहिए जो इस ग्रीन वॉशिंग की समस्या, ग्रीन क्रेडिट ठीक है, लेकिन देखा गया है दुनिया के अन्य देशों में, बड़ी-बड़ी कंपनियों में भी देखा गया है कि ग्रीन वॉशिंग के, जो ग्रीन क्रेडिट के नाम पे ग्रीन वॉशिंग ही दिखाई देती है, ठीक है। तो उससे इससे बचने की सलाह दी गई है। अगला है हिंद महासागर रिम एसोसिएशन भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है। एक प्रमुख संगठन क्यों में चर्चा में क्यों है? क्योंकि 11 अक्टूबर को अभी इसका जो, इस संगठन के जो सर्वोच्च निकाय होती है वो कह सकते हैं conference on minister, foreign minister, उसी की बैठक है, श्रीलंका की अध्यक्षता में थी। तो उसमें बहुत सारी बातें बैठक हुई थी, उसमें ये देखा गया कि अभी इसके 23 सदस्य देश हैं, उसमें बहुत सारे जो डायलॉग पार्टनर हैं, 11 डायलॉग पार्टनर भी हैं, उसमें से बहुत सारे डायलॉग पार्टनर या जो बहुत सारे डायलॉग पार्टनर बनना चाहते हैं वो इसकी सदस्यता चाह रहे हैं, ठीक है। हमारा दोस्त पड़ोसी पाकिस्तान भी है, 2001 से अप्लाई किया है, नहीं मिल रही है, बताएंगे क्यों नहीं मिल रही है, ठीक है। और उसी में हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर जी, उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ों को बताया है जो इस संगठन को लेके आ, मतलब इस संगठन को ध्यान में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि वैसे भी इस संगठन का भले उन्नीस सौ सत्तानवे में गठन मॉरिशस में हुआ हो, लेकिन इस संगठन का जो पहली बार बात कही गई थी वो उन्नीस सौ पंचानवे में जब नेशनल मंडेला भारत आए थे तो उन्होंने यहाँ पर कहा था। तो कहीं ना कहीं नेशनल मंडेला इस व्यक्ति के रूप में और भारत एक देश के रूप में इसके स्थापित करने में उसका योगदान है, इसलिए भारत कहीं ना कहीं इसकी केंद्रीकृत भूमिका है। और अभी भी उपाध्यक्ष के रूप में जो है श्रीलंका इसका अध्यक्ष है और भारत उपाध्यक्ष है, तो कहीं ना कहीं अभी भी भारत की भूमिका है। और ये भारत केंद्रित संगठन है, क्योंकि हिंद महासागर नाम से ही लगता है ना इंडियन ओशियन, कि इंडियन ओशियन में इंडियन है भी। और वैसे भी यह यह क्षेत्र इंडो पैसिफिक जो प्रमुख एक स्ट्रेटेजिक क्षेत्र है जिसपे हम लोग दुनिया के सभी लोगों का ध्यान है, उसमें से एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है, ठीक है। तो इसको हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि 11 अक्टूबर को कोलंबो में इसकी बैठक हुई है, कोलंबो में आयोजित हुआ था। उसमें बैनर है, देखिए, रीइंफोर्सिंग इंडियन ओशियन आइडेंटिटी या हिंद महासागर की पहचान को पुनर्स्थापित करना है। और एक बहुत बड़े स्ट्रेटेजिक थिंकर हैं, खासतौर से नवल थिंकर एटी महान, अगर कोई डिफेंस वाला होगा या डिफेंस स्टडीज़ वाला या बहुत गहराई से जो अगर इंटरनेशनल रिलेशंस को पढ़ता होगा तो एटी महान एक थिंकर हैं, जो आज अमेरिका की नौसेना, उसकी नौसैनिक स्ट्रेटजी दिखती है, वो कहीं ना कहीं एटी महान पे फोकस थे। आज जो चीन भारत को बाईपास करके जो बीआरआई प्रोजेक्ट के तहत ग्वादर बंदरगाह और वो उसका काराकोरम हाईवे बना रहा, वो भी वो बातें वो पहले ही कह दिए थे। और 19वीं सदी के शुरुआत में ही उन्होंने कह दिया था कि 21वीं सदी हिंद महासागर की होगी। हालांकि अमेरिका उसे इंडो पैसिफिक कहना चाहता है क्योंकि हिंद महासागर में तो उसकी बहुत ज़्यादा योगदान नहीं है। ठीक है, तो ये हिंद महासागर आपकी महत्व को बताता है और उससे जुड़ा हुआ ये क्षेत्र है हिंद महासागर के तटीय देशों का, जिसमें अफ्रीकन, अफ्रीका के हैं, एशिया के हैं, पश्चिमी एशिया, दक्षिण Asia, south east Asia, Australia और हिंद महासागर के कुछ देशों का, इसमें 23 देशों का ये संगठन है। और इसमें जो बहुत सारे देश नया नया सदस्य बनना चाह रहे हैं वो इसके महत्व को बढ़ा दे रहा है। अब हमें देखना है, हमारा जो ध्यान है कि आई ओ आर ए क्या है और इसका गठन कैसे हुआ है। तो आई ओ आर ए अफ्रीका, पश्चिम एशिया, दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया, हिंद महासागर, ऑस्ट्रेलिया के तटीय देशों का एक संघ है, तो इसमें से 23 देशों का, जो उन्नीस सौ सत्तानवे में गठित किया गया था, जो इस क्षेत्र में कहीं ना कहीं रणनीतिक, जो है समुद्री सुरक्षा, उसमें आपदा सुरक्षा और इस क्षेत्र के समुद्रिक विकास को लेके ये जो है ये संगठन शुरू किया गया था। ठीक है, और भारत में कहीं ना कहीं इसका बीज नेल्सन मंडेला दक्षिण अफ्रीका के जो है वो भारत में उन्नीस सौ पंचानवे में ही उनके हुआ था, बाद में मॉरिशस में उन्नीस सौ सत्तावन से इसको 1997 से इसको शुरू किया गया था। ठीक है, अभी जो है इसकी बैठक हुई है। अगर इसकी सदस्यता के बारे में थोड़ा प्री का मुद्दा है तो 23 सदस्य देश हैं, जिसमें देखिए Australia, Bangladesh, Comoros, France, France के कुछ द्वीप भी तो हिंद महासागर में पड़ते हैं ना, ये यूरोपीय देश वहाँ बैठे हुए अपने अपने द्वीपों के साथ जो है आ जाते हैं। ठीक है, इसमें कुछ 23 देश हैं और 11 संवाद भागीदार हैं। देखिए चीन है, मिस्र है, सऊदी अरब है, जर्मनी, इटली, जापान, दक्षिण कोरिया, रूस, तुर्की, यूके और यूएसए। तो ये बताता है डायलॉग पार्टनर्स और इन देशों का कि कहीं ना कहीं ये क्षेत्र हिंद महासागर का ये संगठन एक महत्वपूर्ण क्या है, संगठन है। और भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है, क्योंकि एक तो पहले ये जो क्षेत्र है इस क्षेत्र में दो तिहाई आबादी रहती है, लगभग 2.6 अरब लोग, 2.6 अरब लोग रहते हैं। जो दुनिया का वैश्विक तेल व्यापार है उसका 80%, दुनिया का जो कार्गो कंटेनर होता है उसका 50%, इसी तरह से जो इन, इन देशों के बीच में भी आपस में लगभग 800 अरब डॉलर का व्यापार होता है। ये तो आर्थिक क्षेत्र हुआ। दूसरा, अगर भारत के संदर्भ में देखें तो भारत अन्य जो इस क्षेत्र के रीजनल संगठनों का सदस्य है, जैसे सार्क, वो आप समझ ही रहे हैं कि उसकी क्या स्थिति हो गई है, क्योंकि उसमें पाकिस्तान अपना जो है भूमिका जो है एक तरह से पाकिस्तान और भारत का ही अखाड़ा हो गया है। बिम्स्टेक वो भी पूरी तरह से, हालांकि उसमें पाकिस्तान नहीं है, लेकिन वो भी पूरी तरह से समस्याओं के कारण ग्रसित है। अभी जो इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र का तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन इंडो पैसिफिक क्षेत्र में एक प्रमुख जो संगठन अभी दिखाई दे रहा है वो है Quad, America, Japan, Australia, Bharat. लेकिन इसमें भी भारत की नेतृत्वकारी भूमिका नहीं है, क्योंकि इसमें नेतृत्व किसका है? अमेरिका, क्योंकि उसके बाकी जो दो सहयोगी देश हैं वो उसके सैन्य सहयोगी हैं। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो इस क्षेत्र में जो इसके सिवा अन्य संगठन हैं वो या तो भारत के लिए वो किसी काम के नहीं रह गए हैं, या जिस जो काम के हैं उसमें भारत की नेतृत्वकारी भूमिका नहीं है, या कहीं ना कहीं उस वो एक स्ट्रेटेजिक तरफ जा रहा है जो एक तरह से टकराव की तरफ दे रहा है। दूसरा, इस क्षेत्र में या पूरे इंडो पैसिफिक क्षेत्र में जो भारत का प्रमुख एडवर्सरी है या विरोधी है चीन, क्योंकि वो हमारा घोषित शत्रु है, हमने उसके साथ लड़ाई कर रखी है उन्नीस सौ बासठ का युद्ध, ठीक है, इसलिए वो हमारा घोषित एडवर्सरी है। वह इस क्षेत्र में भारत के आसपास के देशों के साथ जो है भारत के अलग एक व्यवस्था बनाने के लिए भी प्रयासरत है। जैसे अगर देखा जाए तो चीन जो है बेल्ट रोड इनिशिएटिव चला रहा है, विकास सहयोग पर हिंद चीन महासागर फोरम है, चीन दक्षिण एशियाई देशों की गरीबी उन्मूलन, सहकारी विकास और ये सारी चीजें हैं, इसके लेकर वो प्रयास चला रहा है। लेकिन जब ये शुरू हुआ था तो लग रहा था, लेकिन अभी जो इसकी जो अभी बीआरआई कल होने वाला है, बीआरआई का वो अपना जो है मना रहा है सत्रह अक्टूबर को, लेकिन जो बीआरआई है या अन्य इसके लेकर दुनिया के जो छोटे-छोटे देश हैं उनको भी समझ में आ रहा है कि एक तो या तो अव्यवहारिक नीतियां हैं, जैसे चीन में ही पाकिस्तान जो उसका सागर से गहरा, शहद से मीठा, आकाश से ऊंचा मित्र है, नेपाल, ये सारी जो है ना कहीं ना कहीं अव्यवहारिकता समझ में आने लगी है और जो छोटे-छोटे देश हैं वो इससे बचने लगे हैं। श्रीलंका उसका उदाहरण है, उसके रेड ट्रैप में फंस गए हैं। तो ऐसा कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें भारत के लिए अनुकूल करती है कि चीन की बढ़ती, कि वो इस क्षेत्र में इस आईओआरए के जरिए अपनी महत्व को और स्ट्रांग करे। यानी भले इस, उसका जो है अन्य देशों अन्य क्षेत्रों में है, लेकिन ये वो स्थान है जो भारत को महत्व देता है कि वो यहाँ पे अपनी खुलकर अपनी बात कर सके और इस देश, इस क्षेत्र के देशों का विकास या उस तरह की, क्योंकि ये इसको रणनीतिक मुद्दा नहीं बनने दे। क्यों? क्योंकि एक तो चीन इसका पार्टनर नहीं है, जो इसमें सदस्य बनते हैं वो कंसेंसस से बनते हैं, और कंसेंसस का मतलब यही होता है कि कोई अगर एक भी विरोध में हो गया तो वो नहीं हो सकता है। पाकिस्तान 2001 से नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो बाकी और, और जहाँ तक हमें पता है कि चीन को भी भारत होने नहीं देगा। अगर चीन को होगा तो उसको पता है कि फिर से वही मुद्दा हो सकता है, क्योंकि एससीओ में वो देख लिया है कि एससीओ में जब भारत को लाया गया तो चीन ने जो है पाकिस्तान को ला दिया, तो कहीं ना कहीं ये एक दूसरा मुद्दा बन जाता है। ऐसे में ये निश्चित रूप से भारत के लिए महत्वपूर्ण बना हुआ है। जहां तक आई ओ आर ए किस पर ध्यान केंद्रित करता है, यानी इसका जो एरिया है जहां पे ये फोकस्ड है, ये टोटल सात प्राथमिकता वाले इनके क्षेत्र हैं जिस पर ये काम कर रहा है। सात प्राथमिकता वाले क्षेत्र हैं, देखिए, समुद्री सुरक्षा और संरक्षा, व्यापार और निवेश सुविधा, मत्स्य पालन, आपदा जोखिम प्रबंधन, शैक्षणिक विज्ञान प्रौद्योगिकी, पर्यटन, सांस्कृतिक आदान प्रदान, लिंग सशक्तिकरण, लिंग सशक्तिकरण। इसके साथ साथ ये अपने देशों, सदस्य देशों में एक फंड भी बनाया है जो जलवायु परिवर्तन के लिए कोई काम करते हैं तो अस्सी हज़ार से डेढ़ लाख डॉलर तक जो है इसमें फंडिंग करता है। और इन्हीं सारी चीज़ों को, यानी इस, इसके महत्व को देखते हुए भारत के लिए और जो चीन का इस क्षेत्र में जो कह सकते हैं कि जो बुरी नज़र है उसको ध्यान में दिलाते हुए जो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इसमें बोलते हुए कहा कि हिंद महासागर को स्वतंत्र, यानी कि फ्री, ओपन यानी खुला और समावेशी स्थान, free open and inclusive place बनाना है। और वो किस पर आधारित होना चाहिए? समुद्र के कानून पर संयुक्त राष्ट्र convention UNCLOS, United Nation Convention on Sea Laws के आधार पे इस हिंद महासागर को स्वतंत्र, खुला और इंक्लूसिव क्षेत्र बनाने की जरूरत है, ताकि सभी पर संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के लिए सम्मान हो। और जो दक्षिणी पूर्वाई एशियाई देश है और जो दक्षिण चीन सागर के तटे हुए देश हैं, सट-, सटे हुए देश हैं, उनको पता है कि चीन अनक्लाज का या यूएन क्लाज का कितना इज्जत करता है। तो ये कहीं ना कहीं जयशंकर जी इस क्षेत्र के देशों को समझा रहे हैं कि देखो जो चीन है उसके झांसे में न आओ, क्योंकि वो जो नीति, जो वो योजनाएं आपके यहाँ ला रहा है वो या तो अव्यवहारिक हैं या तो आपको ऋण ट्रैप में डाल देंगी और इससे आप उबर नहीं पाओगे। ठीक है, चलिए आप लोग इसको पढ़िएगा। हैंड आउट भी एक या दो दिन में, एक दिन के बाद ही आ जाता है, छुट्टियों की वजह से जो रहता है, और उसको पढ़ के नोट्स बनाइएगा। और इसमें कई सारे महत्वपूर्ण टॉपिक हैं। साथ ही में अगर जैसे आप लोग वीडियो देख रहे हो, कुछ हम लोग कोशिश कर रहे हैं जो ज़रूरी चीज़ें समझ में आती है। वैसे भी जैसे न्यूज़पेपर होता है वो उसमें क्या न्यूज़ रहेगा ये एडिटर तय करता है, हालांकि वो महत्वपूर्ण न्यूज़ ही तय करता है, हम लोग भी जो लाते हैं, जो हम लोग को लगता है कि जो महत्वपूर्ण है वो लाते हैं, लेकिन अगर आप लोगों को भी लगता है कि कोई ऐसी न्यूज़ या कोई ऐसा टॉपिक जो महत्वपूर्ण है, जिस पे ज़्यादा डिटेल से जानने की ज़रूरत है, जिस पे एक बार कोई स्पेशल इशूज़ डालने की ज़रूरत है, तो आप कमेंट्स में कर सकते हैं और हम लोग देखेंगे। अगर ज़रूरी समझ में आएगा तो ज़रूर आपको उस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। क्योंकि हमारा उद्देश्य क्या है, क्योंकि जब तक आप सीखोगे नहीं हमारा पढ़ाना व्यर्थ जाएगा। तो जितना आप लोग सीखोगे उतना ही आप एग्ज़ाम में बेहतर कर पाओगे। तो इसलिए आप लोगों कमेंट्स में अगर कोई स्पेशल टॉपिक है जो करंट से आप लोगों को लगता है छूट गया है या जिस पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, तो कमेंट्स में आप कर सकते हैं, उस पर हम लोग देखेंगे। ठीक है, थैंक यू।